Hello students, my name is Ramakant Patel और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE ACADEMY Chhindwara। तो बच्चों, यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें बच्चों। और हम आज से शुरुआत कर रहे हैं animal husbandry के एनिमेटेड वीडियो के साथ में, जहां पर आपको बिल्कुल डिजिटल तरीके से, डिजिटल प्लेटफॉर्म के तरीके से क्या मिल सके, वीडियो मिल सके, जिससे आप देखकर बहुत अच्छे तरीके से हमारे वीडियो से सीख सकें। और यदि आपको ये वीडियो काम पड़ते हैं, यदि आपके लिए बहुत यूजफुल हैं, तो आप बिल्कुल इसे दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, आज की वीडियो में हमने कवर किया है एनाटॉमी ऑफ एनिमल्स और साथ ही साथ में इकोनॉमिक्स की भाई जीडीपी में पशुधन से कितना ज़्यादा प्रॉफिट होता है, और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो हमने आपके लिए एक सीरीज़ लेकर आए हुए हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और यदि आप ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं तो भी हमके कमेंट्स करें हमारे व्हाट्सअप नंबर पर, वो व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए आइए हम लोग टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, एनाटॉमी ऑफ एनिमल्स में यदि हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें तो एनाटॉमी का मतलब क्या होता है कि पशु संरचनाओं के बारे में अध्ययन करना या मानव संरचनाओं के बारे में अध्ययन करना एनाटॉमी कहलाता है। मतलब इसमें हम लोग क्या करेंगे, पशु संरचना के बारे में पढ़ेंगे, पशु की जो संरचना है, ठीक है, उसके बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे बच्चों। तो यदि आप देख सकते हैं बच्चों, तो पशु संरचनाओं को पांच भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया बच्चों? टोटल फाइव पार्ट में बांटा गया है। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा, पांच भागों में बांटा गया है। पहला वाला भाग जो हमारा होता है, ठीक है, उस पर हम बात करेंगे। तो पहले देखिए बच्चों, ये हमारा फर्स्ट वाला भाग होता है, इतना जो भाग है हमारा, ये वाला भाग हमारा फर्स्ट भाग होता है, फिर ये हमारा सेकंड भाग होता है, फिर ये थर्ड भाग है हमारा, ये पीछे वाला भाग जो आप देख रहे हो ये फोर्थ वाला भाग है, और ये नीचे वाला भाग आप देखोगे हमारा फिफ्थ भाग है। तो पांच भागों में, ठीक है, आप पशु संरचना को बांटा गया है गाय की। तो देखते हैं बच्चों, फर्स्ट क्या है आपका, पहला है आपका हॉर्न। क्या है बच्चों? हॉर्न। हॉर्न मतलब क्या होता है? सींग होती है हमारी। हॉर्न मतलब क्या होता है बच्चों? सींग होती है। तो ये सींग वाला भाग हो गया हमारा। फिर जो हमारा पुल वाला भाग है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, चांद बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? चांद, ठीक है। दो सींगों के बीच का जो भाग आपको ऐसा दिखाई देता है चांद जैसा, इसको क्या बोलते हैं? चांद। यहाँ से पेपर में क्वेश्चन बन चुके हैं बच्चों, ठीक है। अब मुझे मजल होता है बच्चों, वो क्या होता है? मुंह के नीचे वाला जो जबड़े वाला भाग होता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, आ, मजल बोलते हैं। तो ये जबड़े वाला भाग जो पूरा वाला भाग होता है उसके नीचे वाले भाग को बोलते हैं। फिर आपको पता है कि ये आपके क्या हो गए, कान हो गई, ये आपकी नाक हो गई, ठीक है, ये आपका माथा हो गया, ये आपको बेसिक जानकारी है। ड्यूलप किसे बोलते हैं बच्चों? जो गल कंबल होता है हमारा, ठीक है, जो गल कंबल वाला भाग होता है, ये गल कंबल वाले भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, ड्यूलप बोलते हैं। अब यदि हम बात करें हुप, तो ये सामने वाला जो भाग होता है, ठीक है, खुर के सामने वाला भाग जो होता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, हुप बोलते हैं, ठीक है। जो मतलब हमारा क्या हो जाता है, खुर हो जाता है, ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा खुर वाला भाग हो गया।
अब यदि हम इसमें ऊपर चलें तो ये हमारा जी ये वाला जो भाग है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कुबड़ के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बच्चों? कुबड़ के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा। फिर ये हमारा ये इतना पूरा ये वाला जो भाग हो गया, तो इसमें क्या है हमारा अर्धपाश वगैरह हैं, पसलियाँ हैं, ठीक है। तो ये ऊपर वाला भाग है, ये अंदर वाले भाग को हम लोग रिप्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? रिप्स बोलते हैं। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में आप आता है आपका, ठीक है, ये लोन आता है बच्चों, ये लोन वाला मतलब अर्धपाश वाली जो हो गई हमारा, ठीक है, नितंब वगैरह हो गया, यहीं पर होता है इन सारी चीज़ों में। फिर ये पीछे वाला भाग आपका क्या हो गया, टेल हेड हो गया, मतलब पूंछ का ऊपरी सिरा वाला भाग हो गया। पिन क्या हो गया बच्चों, जहाँ से ये क्या हो गया हमारा, ठीक है, पुच्छ मूल हो गया, जहाँ से आ, क्या निकलता है, ठीक है, हमारे मलमूत्र जो निकलता है वो वाले भाग की थोड़ा ऊपर वाला भाग हो गया, ठीक है, जिसको पिन के नाम से भी जानते हैं हम लोग, पिन के नाम से जानते हैं, ठीक है। स्टिफल ज्वाइंट हो गया बच्चों, ये वाला भाग हो गया, स्टिफल ज्वाइंट वाला भाग हो गया। फिर ये टेल मतलब पूंछ आपको पता है, ठीक है। ड्यूक्लॉक मतलब क्या होता है बच्चों, ये वाला जो भाग होता है इसे क्या बोलते हैं, ड्यूक्लॉक बोलते हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, गुमची बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गुमची। हिंदी में क्या बोलते हैं, गुमची के नाम से जानते हैं बच्चों। ऊपर और ये पीछे वाला जो भाग हो गया, ये वाला भाग हो गया, ये एड़ी हो गया जिसको हम लोग हील बोलते हैं, ठीक है। और फिर हमारा जो टो हो गया, सामने वाला जो भाग है हमारा, ये वाला जो भाग है ये हमारा टो हो गया। ये तो आपको पता ही बच्चों, ये क्या होते हैं, ये हमारे हो गए, हमारे थन हो गए, ये हमारे क्या हो गए, थन हो गए। और उधर हमारा क्या हो गया बच्चों, आयन हो गया, याद रखेंगे आप लोग, जिसको हम लोग ओभा के नाम से भी जानते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें थी। और ये वाला जो भाग है, यदि ये क्या है हमारा, ठीक है, बैल है, ठीक है, नर वाला भाग है, तो ये क्या, उसके बाद में यदि नॉर्मली यदि हम उसमें देखेंगे, ठीक है, तो सामने आपको मुतान मिल जाएगा देखने के लिए। तो ये भाग नॉर्मली जो थे वो क्या थे, काऊ के थे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड बेसिक चीज़ें पूछ ली जाती हैं। तो ये, ठीक है, चांद से कई बार पेपर में बन चुका है कि दो सींगों के बीच का जो भाग है ये क्या कहलाता है, ठीक है, या चांद किसे कहते हैं। तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं। और टोटल जो एनाटॉमी में एनिमल को बांटा गया है वो पांच भागों में बांटा गया, याद रखिएगा बच्चों। ये शरीर की बाह्य संरचना है। एक वाला भाग हो गया हमारा सिर वाला भाग हो गया, एक भाग हो गया हमारा नेक गर्दन वाला भाग हो गया, एक हो गया धड़ वाला भाग हो गया, ठीक है, बॉडी वाला पूरा, एक हो गया पूंछ, ठीक है, फॉर लिम्स हो गया, और एक हो गया आपका, ठीक है, हाइंड लिम्स हो गया, मतलब पीछे वाला हो गया। तो ये पांच तरीके के आपके क्या है, बाह्य संरचना है बच्चों, जहां से बेसिकली क्वेश्चन आते हैं। और भी बहुत सारे पार्ट्स हैं जो आपको पता है ऑलरेडी, ठीक है, वो आपके लिए उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये बेसिक स्ट्रक्चर आप लोग याद रखिएगा। और इसमें यदि हम बात करेंगे कि इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंस हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो पेपर में कई बार आपसे पूछे जाते हैं। यदि हम बात करेंगे बच्चों सकल घरेलू उत्पाद में पशुधन का कितना योगदान है, तो पशुधन का लगभग 28 से 30 परसेंट का योगदान है। मतलब यदि हम बात करेंगे सकल घरेलू उत्पाद, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जीडीपी बोलते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं बच्चों इसको हम लोग, ठीक है, ग्रॉस, ठीक है, डोमेस्टिक प्रोडक्ट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? ग्रॉस ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के नाम से जानते हैं, जो लगभग लगभग हमारा 28 से 30 प्रतिशत है बच्चों। कितने प्रतिशत है? 28 से 30 प्रतिशत के बीच में होता है। अब यदि बात बात करें तो भारत में विश्व की कुल संख्या का 15 प्रतिशत गाय हैं। यदि विश्व में 100 गायें पाली जाती तो 15 प्रतिशत हमारे यहाँ इंडिया में है और साथ ही साथ में भैंसें कितने परसेंट है? 55 परसेंट है। तो यदि पूरे विश्व में देखा जाए तो भैंस सर्वाधिक पालते कहाँ पर हैं बच्चों? इंडिया में पालते हैं। इस चीज़ को याद रखिएगा आप लोग। देश के कुल दुग्ध उत्पादन का 53 परसेंट भैंसों से आता है, क्योंकि भैंस हमारे यहाँ ज़्यादा पालते हैं, और 43 परसेंट किससे आता है? गायों से आता है, और तीन परसेंट किससे आता है? बकरियों से आता है। तो याद रखिएगा पेपर में क्या क्वेश्चन बनता है कि देश के कुल उत्पादन में, ठीक है, भैंसों के दूध का कितना परसेंट योगदान है, तो कितना परसेंट है? 53 परसेंट है। और 43 परसेंट किसका है बच्चों? गायों का है, और तीन परसेंट किसका है बच्चों? हमारा बकरियों का है, ठीक है। तो बफेलो का कितना परसेंट है बच्चों? बफेलो का है 53, ठीक है, और काऊ का कितना है? 43, और जो हमारी गॉट है, बकरियां हैं, उसका कितना है बच्चों? हमारे पास में तीन परसेंट है। और सर्वाधिक हमारे यहाँ क्या पाई जा, पाली जाती हैं बच्चों? भैंसें पाई जाती हैं, याद रखिएगा आप लोग। और दुग्ध उत्पादन में भारत का पहला स्थान है। भारत का दुग्ध उत्पादन में, दूध उत्पादन में मतलब मिल्क प्रोडक्शन में कौन सा स्थान है बच्चों? पहला स्थान है। कौन सा स्थान है? पहला स्थान हमारा है, याद रखेंगे। भारत लगभग 121.8 मिलियन टन दुग्ध उत्पादन करके विश्व में प्रथम स्थान या प्राप्त रखता है। याद रखेंगे कितने मीट्रिक टन, मिलियन टन यूज करता है दूध बच्चों, प्रोडक्शन करता है। 121.8 मिलियन टन दूध उत्पादन हमारे यहाँ प्रतिवर्ष होता है, जिसमें उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है बच्चों। कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है। इसी के पर बेस्ड हमारे पास में फिर अमूल का, अमूल एक यूनियन बनी थी, तो आप कमेंट कीजिएगा कि अमूल जो यूनियन बनी थी, ठीक है, संस्था बनी थी, वो कब बनी थी, इसका आप आंसर कमेंट्स में हमको दीजिएगा। विश्व में हमारा स्थान बकरियों की संख्या में दूसरा है। हमारे पास में पूरे विश्व में सर्वाधिक बकरियों में कौन सा स्थान है? हमारा दूसरा स्थान है बच्चों। भेड़ों की संख्या में हमारा तीसरा स्थान है। और कुक्कुट पालन में, ठीक है, कितना स्थान है बच्चों? कुक्कुट पालन में हमारा कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है बच्चों। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। भारत में लगभग, ठीक है, उन्नीस दशमलव नौ एक करोड़ गाय है और भैंस कितनी है बच्चों? दस करोड़ तिरपन लाख भैंसें हैं और चौदह करोड़ पचपन लाख बकरी है और एक करोड़ एक ग्यारह लाख सूकर हैं और सिक्सटी एट करोड़ एट पॉइंट एट मतलब एट एट, ठीक है, एटी एट लाख क्या है बच्चों हमारे यहाँ मुर्गी है, ये पालन किया जा रहा है। और अंडा उत्पादन में क्या है हमारा, याद रखिए, दूध उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान है। अंडा उत्पादन में हमारा क्या है बच्चों, ठीक है, अंडा उत्पादन में हम लोग, ठीक है, तिरपन हजार दो सौ करोड़ के साथ विश्व में तृतीय स्थान पर है। अंडा उत्पादन में हम लोग तृतीय स्थान पर हैं बच्चों, और मांस उत्पादन में हमारा सातवां स्थान है। तो ये कुछ फैक्ट हैं बच्चों जो पेपर में पूछे जाते हैं, तो इन फैक्ट को आप लोग आसानी से याद रखिएगा। और आगे बढ़ते हैं बच्चों कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में कि इंडिया में किन किन चीज़ों में हमारा स्थान है।
तो बच्चों सबसे पहले यदि हम बात करें पशु में, कैटल की यदि हम बात करें तो कितने मिलियन है लगभग लगभग, ठीक है, एक सौ बयानवे दशमलव चार नौ मिलियन के आसपास में है, जिसमें हम लोग सेकंड पोजीशन पे हैं। इंडिया में हमारी पोजीशन कौन सी है, मतलब पूरे वर्ल्ड में सेकंड पोजीशन पर हम लोग हैं। बफेलो में हमारी फर्स्ट पोजीशन है, सर्वाधिक बफेलो हमारे यहाँ पाली जाती है। भेड़ में देखा जाए तो हमारी तीसरी पोजीशन है और बकरियों में देखा जाए तो हमारी सेकंड पोजीशन है। और कितने मिलियन के आसपास में, तो ये आप फैक्ट वाले क्वेश्चन भी याद रखिएगा कि कितना ये फैक्ट हमारे पास में है। साथ ही साथ में यदि हम बात करेंगे बच्चों मिल्क में, तो दुग्ध उत्पादन में भारत का पहला स्थान है। अंडे उत्पादन में चीन पहला है, भारत तीसरे स्थान पर है अंडा उत्पादन में। मांस उत्पादन में, मीट उत्पादन में यदि हम बात करेंगे तो अमेरिका पहले में है और ऑस्ट्रेलिया सेकंड नंबर पर है। और ये रेशो थोड़ा सा चेंज होते जाता है, ये वाला जो रेशो है ये चेंज होते जाता है। साथ ही साथ में ये ठीक है वूल वाला भी क्या हो जाता है, चेंज होते जाता है। तो ऊन उत्पादन में यदि हम बात करेंगे बच्चों, तो ऊन उत्पादन में हमारा कौन सा स्थान है, तो बोले हमारा बहुत, हम लोग लास्ट में आते हैं इसमें, तो ब्राजील हमारे, ठीक है, पहले पायदान पर है। और फिश में यदि हम बात करेंगे बच्चों, ठीक है, यदि हम लोग मत्स्य उत्पादन में बात करेंगे तो मत्स्य उत्पादन में हमारा कौन सा स्थान है, तो हमारा सेकंड है, फर्स्ट में चीन है। तो कुछ आप लोगों को इस टाइप से क्वेश्चन देखना था। और यदि हम लोग नॉर्मली बात करें तो आपने ये नॉर्मल कुछ क्वेश्चन देखे हुए हैं, तो इन बेसिक क्वेश्चनों को आप लोग तैयारी कीजिएगा। बच्चों ये रहे आज के क्वेश्चन। आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं और यही आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आज से हम लोग animal husbandry के आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.